तुनसरी इलेक्टोनिक्स में आपका स्वागत है दिखें दोस्तों मेरे पास सिल्भर कमपानी बोल के एक स्टेडियो आया है यह पुराना मोडल है इसमें दिक्कत क्या रहा है यह तो ओन कंडिशन में है लेकिन इसमें जो है साउंड नहीं है तो साउंड किस बज़े से गाइब हो गया हम देखते है और इसको रिप्यार करने की ओसिस करते है देखते रह है और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जुरूर कीजिएगा ठीक है तो इस स्टेरियो को हम खोल के देखते है इसका आइसी में क्या कंप्लेन है अगर आइसी सही है तो साउंड की नहीं आ रहा ठीक है इसका क्या क्या प्रोब्लेम है वह हम आपको कंप्लेट इस वीडि करेंगे तो देखते रहिए वीडियो को अन तक दिखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जुरूर कीजिएगा ठीक है तो मैं कैमरे को जो है अच्छी तरह से अपने जगा पे रख लेता हूं सेट कर लेता हूं उसके बाद इस इसमें लाइन देंगे और देखे देखेंग के साउंड क्यों नहीं आ रहा ठीक है यह अभी तक मैंने खोला भी नहीं है इसको खोलेंगे फोल के इसको रिप्यरिंग करेंगे और इसमें हम 12 बोल्ट का सप्लाई देंगे और एक स्पिकर लगा के चेक करते हैं यह हमरे पास एक स्पिकर है ठीक है इसमें हमने स्पिकर कन इधर यह हम्ने स्पिकर कनेक्शन एक हमारा जोड़ा हुआ था अभी इसमें दूसरा भी जोड़ दिया ठीक है तो इसमें अभी जो है 12 बुल्ट का हम सप्लाइड देंगे यह हमने बारा बुल्ट का सप्लाई कनेक्शन ले लिया और मीटर में से हम देखते हैं बारा बुल्ट आ रहा है या नहीं देखे यहां पर बारा बुल्ट हमें मेल रहा है तो यह बारा बुल्ट को हम यहां पर कनेक्शन कर देते हैं यह हमारा positive connection हो गया और यह हमारा negative connection हमने कर दिया ठीक है अभी इसको source दबाते हैं यह on हो चुका है यहाँ पर देखिए volume हमने कितना दे दिया देखिए पूरा volume हमने इसको full कर दिया है लेकिन जो है इसमें audio नहीं आ रहा है speaker हमारा यहाँ पर लगा हुआ है ठीक है speaker connection इदर हमारा दिया हुआ है लेकिन इसमें audio नहीं आ रहा तो इसको पहले खोलते है और खोलने के बाद देखते है इसमें ic का problem है या और कोई problem है हम इसको repairing करेंगे देखते रही है ठीक है पहले इसको इसका जो screw है इसको भी निकाल लेते है कि इसका जो connection है इसको हटा लेते हैं कि यहां से हम इसको खोल देते हैं कि देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है गारी में लगा लगाने लगाने वाला क्लैम इदर लगा हुआ है यह अपि तक खोला नहीं गया देखिए फुरा सील किया हुआ है अब इसको हमने सील तोरा है पूरी तरह से सील प्यक्ट किया हुआ है तो इसका सरकिट इसमें बहुत सारा धूल मिट्टी लगा हुआ है तो इसको थोरा साफ करते हैं उसके बाद देखते हैं क्या दिखते हैं तो हमने थोरा सा इसको ब्रश से साफ किया है दोस्तों यहां पर देखिए इस बोड में जो है जो आईसी लगा हुआ है यह आईसी कौन सा है इसको पहले हमको देखना होगा इसका आईसी के सामने जो प्लेट लगा हुआ है इसको प्लेट को हम हटा देखेंगे इसमें कौन सा नंबर का आईसी लगा हुआ है उसके बाद इस आईसी में जो mute function होता है कौन सा point में mute होता है यहाँ पर लिखा है 7388 का इसी है इसका mute function हम देख लेते हैं Mute function हमारा देखिए 1, 2, 3, 4 वो वाला जो point है यह वाला point जो है 4 number यह हमारा mute function का है और mute function में जो voltage होना चाहिए वो voltage इसमें मुझूद है या नहीं पहले हम चेक करके देख लेते है यह हमने इसमें supply दे दिया इसमें देखते है ON कर लेते है यह हमने इसको ON कर दिया है इसमें अभी हम voltage चेक करेंगे कौन सा voltage है आप है missing हो रहा है जिसके बज़े से हमारा stereo sound नहीं निकल रहा है इस point पे हमें voltage मिलना चाहिए देखिए 4.4 volt आ रहा है मतलब 4.4 volt सही है या भी 5 volt या 3.3 volt आ इसे कुछ होना चाहिए लेकिन 4.4 volt सही है या बोल्टेस हमारा बिल्कुल ओके है तो आगे देखते हैं उसके बाद आपको बताते हैं क्या दिक्कत है इसमें तो दोस्तों हमारा जो बोल्टेस है यहाँ पर 4.4 volt आ रहा है ठीक है तो यह जो ब्यूत बोल्टेस है यह इस पॉइंट से आता है यहाँ पर एक पॉइंट है तो यह यहाँ पर हमारा जो है ओडियो हमारा इस तरफ से निकल रहा है देखिए देखिए आईसी जो है यह ओडियो निकल रहा है लेकिन जो है यहाँ पर एक प्रोब्लम दिखाई दे रहा है प्रोब्लम क्या है जब भी हम यहाँ पर चेक करते है यहाँ पर हाथ लगा के देखते है देखिए यह हमारा FM में sound आ गया इसे इसको बंद करते है बंद कर दिया फिर से इसको चालू करते है उसके बद पावर अन करते है अब इसमें sound नहीं है देखिए sound मैंने full कर दिया है इसमें हाथ देते है देखिए यहाँ पर हाथ लगाते ही FM हमारा शुरू हो जाता है तो यहाँ पर देखते है इस sound इसमें बिल्कुल नहीं है यहाँ पर हम थोड़ा चेक करके देखते हैं देखिए दोस्तों इस IC में हमने थोड़ा सा हाथ लगाया तो रेडियो का जो ओडियो है वो निकल आया तो यहाँ पर हमें देखना होगा कि जो IC है रही ड्राइ तो नहीं है इसमें जो है दोस्तों एक क्रिस्टल लगा हुआ है कि इस क्रिस्टल के वज़े से इसका sound ज़य तो चला गया होगा देखते हैं प्रिट से इसको बंद कर दिया प्रिट से इसको चालो करते हैं यह हमने चालो कर दिया अभी इसमें और यह हमने फुल कर दिया है यहाँ पर हाथ लगाते हैं देखिए क्या पर हाथ लगाते ही यह चालो हो गया हमको एक क्रिस्टल जो है पहले चेंज करना है क्रिस्टल हम कहां से देंगे हमारे पास देखे, कोई भी जो है, पुराना हमारे पास QSB परा होगा, तो उस QSB से हम इस क्रिस्टल को चेंज करके देखते हैं, ये क्रिस्टल चेंज करने के बाद, स्टेरियो हमारा साउंड आता है या नहीं, देखते रहिए, एक क्रिस्टल निकाल लेते हैं, देखे, दोस्तों, यहाँ पर क्रिस्टल मौजूद है, इस क्रिस्टल को खोल के यहाँ पर लगा के देखते हैं, यह जो प्रोब्लम आ रहा है, यह सोल्ट होता है या नहीं, हम पहले इस क्रिस्टल को खोल लेते हैं, कि अदय को कि यह हमने ये crystal को खोल लिया है तो पुराना जो crystal है उसको निकाल लेते हैं इसके बाद पहले बंद करते हैं उसके बाद crystal को लगा कि देखते हैं कि इसे फिर्ष्टल के वजह से जो है sound इसमें नहीं है कि यहां पी कुछ कच्रा जैसा लगा है इसको साप करते हैं कि अभी हम यहां पे क्रिश्टिल जो है हमने निकाला उसको लगा के देखते है तो दोस्तों देखिए हमने यहां पे क्रिश्टिल तो लगा दिया है देखिए यह क्रिश्टिल हमने कहा से निकाला तो हम आपको दिखा दिया यह क्रिश्टिल हमने चेंज किया है अभी इसमें लाइन देखे देखते हैं यह जो पुराना क्रिश्टिल है यह पुराना क्रिश्टिल को छोड़ दिया अभी इसमें हम एक बर लाइन देखे देखते हैं इसम जो sound का problem था वह हमारा solve वाकी रही क्रिस्टल हमारा कभी क्या होता है बहुत सारा stereo हमारा on नहीं होता है crystal की बज़े से crystal हम change कर देंगे तो stereo हमारा okay हो जाता है ठीक है तो इसको on करते है तो देखिए हमारा crystal इदर लग दिया है और यह जो हीट सिंग है इसको भी हमने क्रिस्टल को इदर लगा लिया अच्छे से देखिए कि यह पौन सा crystal है इस बोड से हमने crystal पुरणा बोड था यहाप एक crystal होता है उसको खौल के इदर लगा दिया और जो है अब इसमें थोड़ा सा हम थीनर से इसको थोड़ा साफ करते है उसके बाद आपको लाइन देख करके इसका sound सुनाते है यह sound हमारा वह क्या रहा है यह नहीं और इसका जो म्यूद वोल्टेस है म्यूद वोल्टेस आपको दिखाते है यह हमने मीटर को अन कर दिया है यहाँ पे हमने ग्राउन दे दिया और इसको जो है पावर अन करते है म्यूद वोल्टेस में जो है यह इस तरफ से चार पॉइंट चार नमबर पिन पर हमारा म्यूद वोल्टेस आना चाहिए ठीक है इस पॉइंट पर देखते है यह अभी तक on नहीं किया on करते है ओन हो गया है देखते है देखिए 4.4 बोल्ट म्यूद वोल्ट मतलब म्यूद जो है दोस्तों म्यूद होना जरूरी होता है म्यूद में वोल्टेस अगर नहीं होगा तो हमारा आइसी जो है ओन नहीं होगा वर्क नहीं करेगा यह म्यूद वोल्टेस कितना होता है 3.3 से ले अडियो हम चेक करते हैं एफम में लगा हुआ है देखिए यह एफम में हमारा साउंड जो है आ रहा है यह अभी ट्यूनी हो रहा है कि एफम में साउंड आपको सुनाई दे रहा है देखिए साउंड हमारा बिल्कुल काम कर रहा है तो अभी इसमें हम कोई भी यूजबी सेंस करते हैं यूजबी में लगा दिया देखिए बिल्कुल ओके काम कर रहा है कोई प्रब्लम नहीं है इसमें ओके है तो वीडियो कैसा लगा लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा सब्सक्राइब जरूर कीजेगा ठेंक्यू